हाई वेल्टी क्रेशन टिप्स के परिवार में आप सबका सवागत है दोस्तों आज मैं दो शेयर लेके आया हूँ आपके सामने हैं LIR CTC और LACF इंडिया ये दोनों दिग्गज हैं अपने अपने फिल्ड में मास्टर्स है तो आज कल इनकी चर्चा खूप चल रही है तो इनके बारे में हम कुछ रोशनी डालेंगे और इससे पहले पिछले साल बारा दिसंबर को इसी चानल में आपको मिलेगा वैसे बारा दिसंबर को हमने एक कंपेरिशन किया था दो शेयरों की वो क्या है Yes Bank versus South Indian Bank Yes Bank और South Indian Bank दोनों की तुलना की कंपेरिशन किया था देखा की उनका क्या पोजिशन है क्या हो सकता है तो सबसे पहले मैं यह करता हूँ तो सबसे पहले उनका तोड़ा सा रिव्यू करेंगे इसके बाद हम आपको ले चलेंगे यह इनके इनके लिए LSF India और IRCTC के बारे में डिसकस करेंगे तो सबसे पहले आईए Yes Bank यह देखे Yes Bank का परफामेंस अभी हमने डिसकस किया था December 12 को December 12 को करेब 25 रुपया था इसका प्रैस Around 25 रुपिस वो वीडियो ज़रूर देख लीजे 12 दिसंबर का इसी चानल में है Wealth Creation Tips हिंदी चानल में है यह तो फिर इसके बाद क्या हुआ आज के डेट में आज 8 फरवरी 8 फिबरवरी तो 30 प्लस है Last two days में Last two sessions में बहुत अच्छा ग्रो किया इसमें अब 30 प्लस है 25 से 30 तक हो गया डेड़ महिने में इसका मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है 1 फिप्त है तो 25 में 5 जूड़ गया 5 डिवाइड बाए 25 1 फिप्त 1 फिप्त मेंस 20 परसंट अफकोर्स डेड़ महिने में 20 परसंट कुछ कम नहीं होता फिर भी जो भी हुआ Last two three sessions में बहुत अच्छ Stock market की यही कास यते देखे यह position है यह तो बड़े swing में दावड रहा है So किसी के पास है Yes अच्छी बात है तो hold करने लायक है यह लेकिन एक बात यह जरूर याद रखना यहां हम जो भी discuss करते हैं वो recommendation Stock recommendation यह stock advice नहीं माना जाए बासपनेट बास। because investment is risky based on risks So you have to take decision on your own Okay Next, देखे South Indian bank देखे South Indian, the South Indian Bank ये और अच्छा गया मतलब last 10-15 sessions में बहुत अच्छा परफॉर्म किया इसने चलिए देखते हैं आपको ले चलते हैं ग्राफ में देखें कितना बढ़ गया ये यहां से लेकर ये करीब देखेंबर 12 को 27 के आसपास था अब 27 से लेकर ये पीक पे पहुंचा 40 के आसपास 38-39 इसके बाद थोड़ा सा कर्रेक्षन आया रुका हुआ 37 में फिर आगे बढ़ने को सोच रहा है मतलब 37, even 37 27 से 37 का मतलब बहुत अच्छाग 27 का 37 कुछ काम नहीं 10 रुपिस 10 आओट आफ 27 10 बाइ 27 30 परसंट से उपर ही है 40 परसंट समझ लो 35-40 परसंट रेंज में डेड़ महिने में तो कितना ग्रोथ हुआ स्टाक मार्केट की ही खासियत है इसी शेर को मैं कई सालों से अबजरू कर रहा था 2018 में 2017-18 में ये 34 लेवल पर पहुंच गया था 30 में पहुंच गया था उसके बाद इतना बुरा हाल था इसका कि 5 रुपिया क्या बोलते हैं करोना के टाइम में ये 5 रुपिया हो गया आप समझ लो इतना बुरा हाल हो सकता है चलिए इसका past performance देखेंगे 5 शाल का देखरो हूं पिछले पांच साल में इसका क्या performance है देखें पिछले पांच साल में क्या रहा है है इसका performance सोला सुत्रा कितना बीस तक था तो और और जाए आठ साल का ले लेंगे फाइव येर्स का नहीं एट येर्स का लेके देखेंगे पिछले आठ साल का सो पिछले आठ साल में इसका क्या पोजिशन है हाँ आई ये सो ये आपके सामने तो इसका प्रिवेस हाई कितना था और वहाँ से ब्रेक ओट कर गया रिसेंटली अब कई साल के बाद ये कब हुआ था 34 हुआ था 2018 में था 2018 के बाद 18 से लेकर पांच साल तो निकल चुके है पांच साल निकल चुके है 6th year running so 6th year 5 साल के बाद इसका breakout हुआ देखें 5 साल के बाद breakout हुआ sometimes कुछ shares को के साथ यह होता है कि बहुत प्रैम लगता इतना रुलाया इसने investors को कि 5 रुपिया नीचे 5 रुपिया में 5-6 रुपिया में ट्रेड कर रहा था का करोना से पहले भी बुरा हाल था करोना के बाद भी रिसेंट इवन रिसेंट पास्ट में रिसेंट पास्ट में भी यह काफी लो चल रहा था कितना 6 रुपिया रिसेंट पास्ट वह कब है मैं आपको ग्राफिकल यह दिखाता हूं एक लाइन वर्टिकल लाइन खीचके देखें रेसेंट इस रेसेंट यह 8 रुपया इससे पहले 6 रुपया भी था 5 रुपया 6 रुपया देखें 8 रुपया से 8 रुपया कप का था यह वो भी मैं बताता हूं 2022-23, यहने 2022, middle of 2022, in the middle of 2022, it was trading at 8 रुपया रुपया रुपया, 2022-23, पतानी और कितना जाएगा, जा सकता है, जाने के लिए तो, टेकिये, there is a scope, there is a tremendous scope nowadays, market में करशन आएगा तो सभी गिर जाएँगे, फिर उठेंगे, गिरना उठना तो स्वाब होगा है, नेचरल है, तो बढ़ने में और गिरने में कोई देर नहीं लगती, कोई टाइम नहीं लगता, यह breakout है, ब्रेक आउट की वज़े से आप कह सकते हैं कि, yes this is strong, लेकिन अब करी सकते हैं, sorry, wait करना पड़ेगा, क्योंकि इतना बढ़ने के बाद, wait करना बनता है, wait करके corrections, जब market में corrections होंगे, तब याद करके इसको pick-up कर सकते हैं, तब तक नहीं, okay, so अब आईए, आपको ले चलते हैं, IRCTC, IRCTC versus LASF India, तो इसमें information बहुत है, बहुत ज़्यादा information है, लेकिन मैं briefly बताने की कोशिश करूँगा, IRCTC 2019 में, यह 2019 में इसका उदगाटन हुआ, उदगाटन in the sense, government, 100% government के पास था, government ने सोचा कि तोड़ा सा portion privatize करेंगे, so privatize किया इनोंने कितना परसंट, आफर फर सेल के नाम पे 13%, 13%, इनोंने आफर फर सेल मतलब दिया, actually दो बार किया इनोंने, करोना के बाद 2021 में, 19 में, 19 अक्टोबर में एक बार किया, उस समय 3.20 रूपीस था, यह देखे, 3.20 रूपीस इस नतिंग, 3.20 रूपीस, 10 रूपीस शेर, वो 3.20 रूपीस का, ऐसे देखते देखते बढ़ता गया, क्योंकि 2019 में, मार्केट का पोजिशन भी इतना ठीक नहीं था, गौवर्मेंट ने भी नहीं सोचा कि, यह वैलिएशन बहुत लो वैलिएशन है, मार्केट ने समझ लिया, तो पिक अप करने लगा, तो इतना बड़ा, इतना बड़ा, कई लोगों का अमेर बना दिया इस शेर ने, और इसके बाद ये, गौवर्मेंट ने सोचा, एक बार और बेचेंगे, करीब 1500 के आसपस, देखो 300 कहा, 1500 कहा, 1500 का मतलब पांच गुना हो गया, देखते देखते दो साल में, सो फिर कुछ और स्टेक सरकार ने बेचा, उस समय, 2021 में, ये तो ठीक है, अब क्या पोजिश्टन है, इसके बाद इन्होंने क्या किया था, समझदारी से, सरकार ने, 10 रुपे वाले शेर को स्प्लिट करके, पांच शेर बना दिया, एक शेर, पांच हो गया, आपके पास 100 शेर होते, तो 500 बन गया, क्योंकि, इसका फेस वैल्यू टू रुपीज हो गया, अब इसका फेस वैल्यू रुपीज टू है, यह बी स्प्लिट करेंगे एक दिन, वो अलग बात है, तो स्प्लिट करने के बाद भी रुका नहीं, बढ़ता गया, बढ़ता गया, कुछ दिन के बाद थोड़ा सा, मोमेंटम में, मोमेंटम ढिला हो गया, तोड़ा स्लो हो गया, स्लो होके, होते होते हुए भी, स्लो होना, एक्शुली, वोन्डरफुल आपर्चुनिटी फ़र बायर्स, मौका दिया, बिग प्लेयर्स, बड़े-बड़े बावू लोगों ने प्रॉफिट्स बुक किये, सिंपल, प्रॉफिट्स बुक किये, प्रॉफिट्स बुक करके बैठे, तो धीरे-धीरे फिर, retail investors और इधर उधर सब entry मारने लगे और धीरे-धीरे करके फिर pick-up किया कर रहा है so यह आज के date में इसका market price क्या है 947 इसका CMP कहता है न हम current market price 947 आज के date में आप बताओ 320 रुपीज का share 947 बन गया तो तीन गुना तो हो दिखी रहा है plus 5 एक share दा 5 में हो गया into multiplied by 5 तो कितना हुआ आप बताओ यह 320 रुपीज के भाव पे लेकिन वो 2 रुपीज हो गया 2 रुपीज का इतना हो गया तो 5 रुपीज का कितना होगा 10 रुपीज का 10 रुपीज का 10 रुपीज का है तो 5 तामस होगया 5 तामस एक share होगया 5 रुपीज का होगया यह share है यह स्प्लिट नहीं है तो 4600 लेवल का है वेराज यह वह अवैलेबल था 320 पे इसका मतलब 10 बारा गुना हो गया कितने साल में 2019 से लेकर अब 24 में है 24 को तो गिनना नहीं 19 से लेकर 23 तक 19 वो भी अक्टोबर है है ना 19, 20, 21, 22, 23 चार साल चार साल कुछ महिना पांच साल पूरे नहीं हुए पांच साल पूरे नहीं हुए दस बारा गुना बढ़ गया 10 बैगर 12 बैगर बन गया यह देखा और इसका बिजनिस मोडल क्या है टिकट बुकिंग, कैटरिंग, ब्ला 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 राइलवे में इसकी मोनोपली है अब रिसेंटली इन्होंने एनॉंस किया कि कुछ अधर एरियास में भी हम डाइवर्सपय कर रहे हैं नाट एक्स्क्लूसिवली लुकिंग इंटू रैलवेस अपना घरी नहीं है अधर अगल अगल भी के घर भी समालेंगे इसका मतलब है एक तो इसकी मोनोपली है रैलवेस में कोई भी कुछ भी करना है तेसल्टीज प्रवैड करनी है कुछ भी है टिकेट बुकिंग फर एक्जांपल टिकेट बुकिंग में इनको तो कमिशन मिलता है भारत में कितने लोग टिकेट बुक करते हैं आजकल तो कौंटर में खरीदने की खरीदने वाले खरीद रहे जो रेलवेस टेशन जा रहे है खरीद रहे कहीं लोग रेजर्वेशन से बुक कर रहे तो IRCTC के द्वारा सदियों पुरानी बात है IRCTC तो इतना पॉपलर है हार कोई जानता है 15-20 साल से 20-25 साल से मैं तो 20-25 साल से कर रहा हूँ जब से हां सो इसकी income की कोई limitation नहीं है कभी कोई product है कुछ हो सकता है प्रब्लम हो सकता है कि trade cycle ऐसा कुछ हो सकता है trade cycle का मतलब कोई export company है उसमें कुछ problem हो सकता है, export में problem है to, export नहीं हो हूपा रहा है problem हो सकता है या कोई product है change of trend trend बदल गया, habits बदल गया technology बदल गयी competition आ गया यह सब हो सकता है लेकिन IRCTC के लिए competition क्या है यह monopoly है Indian railway government की है सरकार चला रही है तो IRCTC सरकार से निर्मित company है आप समझे आप बताओ इसका monopoly है इसके कोई competitor नहीं है और जितने भी ticket booking हो रहा है जो भी services दे रही है यह services की कमी कभी नहीं हो सकती services की संख्या मतलब quantum of service बढ़ सकता है भारत जैसे देश में आबादी वाला देश है we are number one in the world in world in population in population we have beaten China already in economic growth also we are trying to beat China sure in 10 to 15 years time we will beat China in economic growth also because we have population so population is strength population is growth so monopoly business है growing business है आप imagine करो simple common sense है आने वाले पांच साल या दस साल में यह कहा पहुंचने वाला है इसको कहा पाओगे अंदाजा लगाना बड़ा मुश्किल है mind boggling so I really love the business model of this company लेकिन फटाफट जाके इन्वेस्ट करो शेर्स खरीदो यह मैं नहीं कहे रहा है मैं यह नहीं कहे रहा है आपकी मर्जी खरीदना ना खरीदना आपको खुद डेशनल लेना होगा लेकिन कमपनी के कमपनी का strength तो कमपनी के प्रोस्पेक्स देखा जाए तो it's wonderful, beautiful company इसमें losses की कोई गुंजाईश उसकी आपेक्षा नहीं कर सकते इसमें है क्या loss के लिए और इनके लिए तो और asset light company यह नहीं कहूंगा asset light नहीं है फिर भी ठीक है फिर भी light ही है क्योंकि service oriented industry है and इसकी इसका market cap देखा जाए इसका market cap 76,380 market cap जानते है 76,380 crore अभी चेक कर लो records में so face value 2 रूबी से इसकी P.E. कितनी है interestingly इसकी P.E. है 70 plus है इतना P.E. अरे अच्छे company roaring growing company company का तो P.E. बनता है इतने इस level पे भी लोग करीद रहा है yes this is यह कोई trading company manufacturing company थोड़े ही है services industry है और इसके growth prospects है यह देखके खरीदते है तो घबराने वाली बात नहीं है P.E. 70 है तो बहुत ज़्यादा हो गया यह dividend paying company है yes so dividend छोटा सा dividend दे रहे है आज कल ज़्यादा बड़ा dividend नहीं दे रहे है एक दिन आएगा ज़्यादा cash रिच हो जाएगा तो बड़ा dividend देगा क्योंकि government को dividend चाहिए चाहिए ज़्यादा बड़ा dividend तो आएगा याएगा ज़रूरी नहीं है dividend से बढ़कर growth important है अभी growing stage में है ये दोनों दिगज है लेकिन अभी start they have just started समझ लो public के लिए हम लोग के लिए just started they started business long back LIC started in 1956 लेकिन उसका सारा फाइदा government सरकार को ही मिल रहा था अब हम साज़दार इसमें shares खरी देंगे तो हम इसके भागिदार या साज़दार बनेंगे we become a partner so वो उसका हिस्सा जितना हम invest करते है उसका हिस्सा dividend के रूप में भी हमें मिलने वाला है growth के रूप में भी मिलने वाला है यहाँ public private partnership वाली बात है हाला कि छोटा सा portion है so PE ज़्यादा है लेकिन कोई दिक्कत नहीं इसका 52 week high low देखा जाए 52 week low high देखा जाए यह 557 1049 यह high है यह high अब यह high के आसपास आई है high के पास में यह बताने की जरूरत नहीं है वैसे इसके dividend बले ही कम दे रहे हो इसका growth है और it has given a wonderful opportunity मैं आपको दिखाता हूँ graphically दिखाता हूँ इसने बड़ा मौका दिया investors को two years का ले था हूँ last two years का ले थे IRC क्योंकि एसारे recent है नुली बॉर्न newly born babies है देखो last two years में इसकी क्या performance है चलिए देखिए last two years में IRC की यहालत है एक phase में तो काफी बढ़ गया था देखा यहाँ पर यहाँ काफी बढ़ गया था और इसके बाद पता नहीं क्या हो गया यहाँ से लेकर लगातार consolidation मोड पर डाउन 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 November 2021 November 2021 तक तो अच्छा गया इसके बाद फिर इतना बढ़ा मोचा देखा इतना बढ़ा मोचा November November 22,23 21 तो टो 22,23 दो साल दो साल में इतना बढ़ा में दो साल में यह मोचा दिया बाइंक का मोचा दिया लोगों के लिए अब यह प्रीवियस हाई जो है इसको ब्रीच करने के लिए ब्रीच करने को लगा हुआ यह ब्रीच के बाद ब्रीच के बाद ब्रीच की संख्या बड़ेगी वह भागिशाली हम भागिशाली उम में हम भी हाई की नहीं हमें चेक करना पड़ेगा के ब्रीच की पहले graphically देखेंगे last two years में all data करो कुछ भी करो all data ही लिया मैंने क्योंकि ये तो अभी नहीं है ना पुरानी इसका issue price था 900 इसका issue price 949 रुपीज लेकिन बहुतों को रुलाया लोगों का comment था कहना था कि इसने सरकार ने ज्यादा price ज्यादा देके लगा के high price पे बेचा लेकिन सरकार ने पता है सरकार ने कितना stake बेचा इसका 4% 3.5% केवल 3.5% बेचा और बेचने को है they are going to divest more बोलेंगे कि हम इतना stock बेच रहे इतना दे रहे बड़ा तो रहे stock बड़ता जा रहे क्यों बड़ता जा रहे बड़ा बड़ा के बता देंगे कि हम इतना quantity बेचेंगे offer for sale ऐसा कुछ so 3.5% यहने 92.5% अभी भी सरकार के पास है इसका market cap मैं बता दू market cap कितना बड़ा है इसका market cap 6,60,000 प्लस यह 76,000 का है यह 6,60,000 प्लस का आप बताओ कितना बड़ा है the highest you can say Reliance Industries केता है कि highest weight is है इसका कितना है इसका 20,19,000 का आसपास होगा Reliance Industries का 19,00,000 क्रोर का यह अल्मुस्ट वन थाड़ अफिट Reliance का वन थाड़ है लेकिन उसका बाब बनेगा एक दिन chances है मतलब इसका market cap यही रुकेगा नहीं 6,00,000 करोड पे रुकेगा नहीं देखो कितना आगे बड़ेगा यह आगे जाके एक बर्गत का पेड़ बनेगा बन्यांट्री और इतना बड़ा होगा की बोलेंगे की यह से यह सी हाईएस्ट जैसे अपिल अमेरिका में अपिल जैसे company Microsoft Apple जैसे companies का नाम लेते हैं Amazon वोगेरा वैसे उस category का यह आईगा इंडिया में और insurance business इसका main strength है और insurance के अलावा इनका investment investment भी तो है LSE चाहेगा तो आज market को गिरा देंगे कोई रोकने सकता LSE अकेले खड़े होके market को गिरा सकता है आज market को गिरने नहीं देंगे LSE अकेला खड़े होके market में सब कुछ खरीदेगा करी सकता है खरीद लिया तो market उटेगा उपर इतनी केपासिटी है LIC अपिंडिया के पास फ्लश्च विथ पंद्स अन्ड LSE का शेर होल्डिंग पैटरन भारत में जितना भी है टोटल market cap में 4% LIC का इंडिया में टोटल भारत के पारत के कंपनी में युकन से market cap और GDP आई से सम्झो 4% LIC का singular single highest investor इतना बड़ा है सदियों से कमाते रहे कमाते रहे इतना strong है अब इसका CMP आज के date में आज कल तो बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है अपने देखा ये LIC का graph में बढ़ता जा रहा है ये 1105 by this time actually ये all time high मतलब all time high पे पहुंच गया था 940 पे इनोने 949 पे इसका issue price था 949 का लोग रोने लगे क्योंकि इसका वो इसका ओपनिंगी 600 का आसपा 650 yes something like that शुरू में ही खतम और इसके बाद constantly there is a there was a lot of selling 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 last two years में बटो हुआ तो 22 में 22 to 24 one and a half years में सेली सेल है ये देखा आप ग्राफ देखिये आप एक बार आओ नजर मार है selling sale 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 इतना open open हुआ ही low पे below 900 800 के आसपास तो open हुआ इसके बाद लगा तार गिरता गया गिरता गया यहां तक गिरा फिर गिरा मतलब people sold with vengeance यह इसका low था low high देखा जाये तो मैं आपको देता बता देता हूँ 52 week low high में 530 1145 530 1145 आज ही यह all time 52 week high आया आज ही आया तो इसलिए आज मैं discuss कर रहा हूँ इसके बारे में 530 कहा 1145 कहा एक साल में यह देखिये यह 530 1145 आवर एक साल में यह 83 परसेंट ग्रोथ दिया एक साल में लास्ट इयर में जिसने करिदा यह 40 प्लस है 40 प्लस 48 परसेंट ग्रोथ दिया IRCTC ने और LIC ने 83 परसेंट दिया देखा 83 परसेंट दिया और यह बड़ता बड़ता जा रहा है आज 52 विक हाई में और इसका face value तो 10 रुपीज है अभी तो मैंने बता है तो ना face value 10 रुपीज है आगे इसको भी split करेंगे बेचेंगे और और बढ़ा देंगे इसको बढ़ ना था इसलिए तो बढ़ रहा है LIC चाहेगा तो इसका share बढ़ने सकता सरकार चाहेगी तो लेकिन एक बढ़िया चीज यह है इंसुरेंस सेक्टार के होते हुए भी इसका PE 17 परसेंट है 17.3 है ओ देखो प्रइवेट इंसुरेंस बिजनेस में हाइस्ट सिंगिल लाइजस्ट इंसुरिंग इंसुरेंस सेलिंग कमपनी लाइफ इंसुरेंस में लेकिन केवाल लाइफ इंसुरेंस में लेकिन वो सिंगिल लाइजस्ट इवें तुडें इतना कॉम्पेटिशन होगे इतने सारे प्रइवेट अपरेटर्स इंसुरेंस सेक इसका मार्कट शेर 62 परसंट है आप इमेजन करो बाकी सारे मिलके 38 परसंट का बिजनेस कर रहे है और उनका पी रेशियो आप देखो गे तो किसी किसी का 60-70 ऐसा करके है जैसे HFC Life, SBI Life, ICSA Prudential, Macs वगयरा बहुत सारे है लेकिन यह तिनो कुछ जादा है बड़े है HFC Bank का, SBI का, ICSA Bank का यह तिनो Banks के यह इंस्जरेंस कमपने, डिविजन्स है यह तो बड़े है लेकिन उनका पी इस पी के साथ गंपेर करो तो पता चलेगा कि यह तो सस्ता है today it looks still it looks cheap there is a lot of buying इतना buying हो रहा है आप देखो graph में एक बार आप देखो कितना buying हो रहा है यहां से यह तक यह इस particular point से मेरे काल से अभी recent है बढ़ता जा रहा है और इसका RSI देखु तो dividend yes यह बढ़ता dividend दे रही है तोड़ासा dividend दे रही है अब इसका dividend yield less than half around half percent है लेकिन आगे आने वाले time में यह दोनो dividend बहुत देने वाले आने वाले time में यह दोनो dividend बहुत देने वाले तो फिर to wrap up just conclude यह सही है वो सही है कैना बड़ा मुश्किल है जैसे south bank and s bank of course s bank s bank का potential है कुछ ज्यादा है लेकिन capital structure मेरे कहल से capital structure बड़ा है ज्यादा है जितना capital बड़ा होता है उसका share value में बड़ा होता है small market cap है जल्दी pick up करेगा उस sense में south bank कुछ ज्यादा जल्दी pick up करेगा लेकिन ultimately south bank से भी better जा सकता है s bank लेकिन very very long term की बात कर रहा हूँ otherwise दोनों को compare किया जाए वो तो ठीक है दोनों ठीक है अब यहाँ पर IRCTC और LACF India को कैसे लिया जाए वैसे तो compare क्यों करे तो दिग्ज है जैसे left hand and right hand यह left hand useless है क्या left hand useless right hand ठीक है ऐसा कुछ नहीं है दोनों पाउँ दोनों ठीक है so it is like two legs left leg and right leg left hand and right hand आप हमें compare करना नहीं चाहिए दोनों अपने आपमे माहिर है बहुत अच्छे है लेकिन इन्वेश्ट किया जाए नहीं किया जाए इन्वेश्ट करे तो कब किया जाए के वल मैं अपनी राय दे रहा हूँ just I am giving my opinion only but don't take it as an investment advice you cannot you should not क्या है ये दोनों अभी अभी growth stage में अभी इनकी growth की शुरुवात हुई just हुई हो रही है क्योंकि privatize किया अभी अभी किया तो privatize करने के बाद ये दोनो लंबी रेस के गोडे हैं लंबी रेस के गोडे के मतलब है marathon runners जल्दी हारने वाले जल्दी बैटने वाले नहीं है और दोनों का business बढ़िया है insurance business भी अच्छा है साथ साथ वो बहुत कुछ करती है LIC of India इसके investments वगेर वगेर नेट वर्थ बहुत अच्छा है बढ़ा अच्छा नेट वर्थ है LIC का भी IRCTC का तो पूछो मत बहुत बहुत growth है growth prospects है अब technically लिया जाए IRCTC appears to be okay if one wants to enter of course market तेज है 22,000 level पे है तो one may think let me wait for a correction and buy it that is okay no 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 let me start buying it that is also okay installment में करिजने वालों के लिए तो कोई भी time right time ही होता है एकी साथ करिदना चाहता हूं एकी बार करिदना चाहता हूं ऐसा कोई सोचेगा तो उसको सोचना पड़ेगा मोरत निकालनी पड़ेगी क्या तो correction आएगा क्या correction कब आएगा correction आएगा तो खास कर इस share में correction जब आएगा तब करीदूंगा यह सारी चीज़े उठी है और LSE की बात करें यह इतना दवड गया इतना दवड़ा यह 80s में है इसका RSI Relative Strength Index 80s में कहते है कि 75 के बाद बापरे खरीदना नहीं चाहिए दोई तो ओर बाड पोजिशन में है ऐसा कहते है ना लेकिन 70 के बाद तो दवड़ता तो बहुत फास्ट दवड़ता है ना यह भी तो दवड़ रहा है देखो लेकिन सावधानी बरते मेरे को लगता है कि यह स्विंग में वो दवड़ रहा है तोड़ा सा कही शांत हो जाएगा थोड़ा नीचे आएगा तो उस लेवल पे खरीदना बनता है क्योंकि इट इस अबोव 80 मेरा तो दिल ने करता यह दोनों स्टॉक्स मेरे पास है छोटे-छोटे small quantities में यह दोनों को मैं होल्ड कर रहा हूं small quantities okay hold कर रहा हूं but मुझे लगता है कि buy on dips यह LAC में भी क्योंकि LAC इतना दवडा क्यों रहा है मुझे लगता है मुझे ऐसा लग रहा है कि government IRCTC की तरह इसको भी बेचेंगे बीच में split करेंगे 10 रुपे वाला share को तो 5 पांच share बना देंगे one becomes five shares इस तरह कुछ करेंगे ऐसे कुछ है जरूर कुछ है otherwise इतना दवडता नहीं है so और भी दवड सकता है तो कुछ लोग क्या सोचते हैं कि फोमो फोमो कहते है ना fear of missing out ओ मैंने मिस किया लेसी को मैंने मिस किया 900 में लेना था 800 में लेना था 600 में भी आया था ओ अभी अभी ना लू तो 1100 से 1500 में जाएगा 2000 जाएगा इसका टार्गेट कोई कोई टार्गेट भी देते हैं इसका टार्गेट डाय हजार इसका टार्गेट आठारा सो ऐसा बताते हैं ना सो आठारा सो का फिगर देखते हुए अच्छा अभी 1100 में करीदूंगा तो क्या नुक्सान है क्या दिक्कत है आठारा सो में तो बेचूंगा यह सोचके यह तो यह कैलिकुलेशन्स यह मैदमेटिक्स आपके यह अर्दमेटिक आपने कुछ कुद करना लेकिन मेरे को परसनल ही लगता है कि इसका थोड़ा सा करक्शन आ जाए छोटा ही सही उस समय इंट्री मारे और जिनके पास है तो क्या दिक्कत है होल्ड कर सकते हैं क्योंकि जो लोग व करते हैं लोगों के लिए भैतरीन मौका है यह वोली तिंग इस मार्केट्स आर इने रेज मार्केट्स काफी उंचे और तेजी है बस यही एक शाट कमिंग है अधरवाइज इस वन्डरफुल ऑपर्चुनिटी यह स्टॉक्स दोनों स्टॉक्स जैसे दो घोड़े जैसे दो घोडे के तेरा एकदम दवडने वाले है। Steadily, Growth Stocks, what I believe, यह मेरा, you can say, opinion तक ही है, It is only my opinion, just यह मेरी राय है, यह Stock Advice या Recommendation नहीं है, So, thank you very much, और इनके बारे में, आप अपनी राय बताईए, comment box में, comment box में comment कीजिए, बताईए, आपको यह पसंद आये, यह पसंद आये, या South Indian Bank versus S Bank, वो वाला जोड़ी पसंद आये, या यह वाला जोड़ी पसंद आये, इस टाइम पे entry कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, यह आपने क्योंकी बड़े-बड़े लोग है, देखने वाले, जरूर बता दीजे, आपनी राय बता दीजे, we want to read the comments, I request you to give your comments, okay जी, thank you very very much, all the best, good night.